नमस्कार, मी शाइलजाज ओगल, हैलोचोविस्तास मदे आपले सगयां सा मना पासुन स्वागत करते हैं, या कारेक्रमात आपन नेमी स्विविद विश्यान वर्ती चर्शा करतास्तो, आज आपन शैक्षनिक विश्यान वर्ती चर्शा करना रहोद। आले-आले आहे या विश्यातिल तद्निया मनोच साउधरी, विश्याला सुरवात करना प्रवी मनोच साउधरी यान सामचा स्टूडियो मदे स्वागत करते हैं, स्वागत है सर्थ। ट्रवी मनोच सामचा चर्वात करना प्रवी मनोच साउधरी, विश्याला स्टूडियो मनोच अब्बेश्या थाना विश्याला मैडम, सरवात आदी, I am compared to talking Hindi. तर मला, मुझे ये बोलना है, बच्चों को मैस का डर, क्यों लगता है और उनको क्या प्रॉब्लेम फेस करने पड़ते हैं? मुझे बहुत सारे साल से सिका रहूं, तो इसलिए मुझे बहुत सारे बच्चों ने फीड़बैक दिया है. तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर फॉमलिस का याद अठाना, उनको यादन आता है, एक्जामे बट तकलिप देता हैं, यादन आते हैं, मेथर्स यादन आते हैं बच्चों को. तो सब पड़के जाते हैं, एक्जामे टेंशन आता हैं, उनको कुछ ने क्लियर होता, तो यह सारे बातों पर मैंने सुलिशन्स निकाल यह और यह अगर लोगों को मालुमिया कि दो चीजे अगर मैंसिंपल बना नहें तो सब को मालुमें, दो चीजे होनना चाहिए, एक मै एक प्रोसेस डेवलोक है अचा गाइड़न्स मतलब जब लोग खाली एक्जामपल एस्प्लेंग करते हैं मतलब यह बाते हैं एक्जाम में बच्चों को कैसे याद आएगा तो मैंने क्या है गाइड़न्स में कि फॉम्मली कैसे याद किया जाते हैं वह पार्ट में एक करने के बाद में डेवलोक किया गया और अंको वह बच्चों को अगर यह कंसे फॉम्मली मेथर्स या बहुत सारे पार्ट उसके रूल्स भी यारखना पड़ता है अगर इंका अगर हमने रियल लाइप के एक्जामपल देखे अगर उनसे हमने याद कर आया तो यह बच्च अगर आज के रियल लाइप की एक्जामप देखे गरों को समझाया सिकाने की टाइम हम लोग कुछ चीजे एक्शन कर कि सिखाते है कुछ चीजह को हमें बच्चों को इस टाब से बताना है कि भई पॉस लिया जाता है जोड से बोला जाता है कुछ बाती बच्चे हमारे सबसे पर्राक्टिस करने के लिए में क्या करता हूं जो चीजे हम सिखाते बच्चों को तो तीन बार लिखाने कर अगले लेक्शा रिखा तीन बार लिखा ताकि बच्चे एक मंद के बाद में वह प्राक्टिस का हैबिचेयल जो दिन हम ने सिखाते हैं जो दिन ओपाट शिखा है अगर वो बच्चा दुसरी दिन याद करके आता है या समझ के आता है प्रैक्टिस करके आता है तो उसे कॉंफिड़न्स बढ़ता है याद रहता है पहली बार जब पढ़ता है बच्चा तो कुछ चीजे ओ कलकी से काई उसको इाद आता है उसे बाद में अगर वो बचचा दूसरी बार करता है तो उसे थोड़ा सी प्रॉपर कॉंफिड़न्स आता है तीसी पार तो ऐसा होता है कि बच्chu को कुश् nephew द क्ली को हुभता है या प्रोसेस को अगर जाते है本ज को फर्स रिवीजन में बोत हुआ है और एक साइड में हम जगर छोड़ते हैं ताकि बच्चा क्या करता है वो शिखावा फॉर्मलीस जिस ट्रिक से मनी सिखा है जिस आइड़े के मनी सिखा है बच्चा सेम देखके लिख लेता है और एक पर्टिक्लर टॉपिक अगर दस दिन तक चलता है सपोज तो दस दीन तक वो बच्चे को फॉर्मला शीट फिख लगप करना है अगले लेक्चर में लिक किला ला आए अगर वो 10 दिन तक चीज कर लेता है तो बच्चा फॉम लग 20-20-30 वार याद कर लेता है साब्कार एक्जाम एक बूलता नहीं बाद में सेम सेमपट होने के बाद में ब प्रोसेस अगर फॉर्मुला जो हम मेथर सिकारे उसका भी याद करने का अगर हमने राइटिंग प्रैक्टिस का अगर प्रैक्टिस करवाया तो बच्चों को ये सारी चीजे एक्जाम के टायम में अच्छा लगता है और जैसे एक्जाम आता है उसे पले टीछर्स का काम है प तो बच्चों को जो जो सिखाते हैं, अगर हम लोग प्लास में बोलते रहते हैं, आपने ये पढ़ा, ये किया, ताकि ये बाते करके करके जो बच्चा पढ़ता नहीं, उसको भी आदत लग जाता है, तो ये प्रोसेस अच्छी हादत, हैबिट डेवलोप करने में बच्चों को थोड़ा एक मन्त लगता है, उसके बाद में उनको कुछ बोलने की जरूदी नहीं, कि अगले टाम में उनको क्या पढ़ क्या आना है, क्या नहीं, और ये फॉर्मला शीट और राइटिम प्रेक्टिस करने का भी प्रोसेस मैंने डेवलोप किया हुआ है, जितने भी एक में 300-400-500 बच्चे होते हैं, तो मैं क्या करता हूँ, उनसे डेली फॉर्मला शीट कलेक करता हूँ, डेली राइटिम प्रेक्टिस कलेक करता हूँ, मतलब इसमें 90% बच्चों को ये आदत लग जाती है, अगर कुछ बच्चे हो जाते हैं जोंको अच्छा लगता नहीं लि द्रॉट को लगता है की मुझे ये पार्ट अभि शुरुव करना पड़ीगा, क्योंकी बाधी बच्चे कर रहे हम क्यों नहीं करें, तो इसमें धीरी-दीरे बच्चों को अच्छा लगता है, इतना भी बच्चा या कितना भी मैस का डर लगता होगा जाक तक ये पर्युन किया हुआ है तेन तक guidance proper मिलता है क्योंकि वह basic level होता है उसको सिखाने वाली बहुत सारे लोग expert मिलते हैं तो बच्चों को खुशी-खुशी पढ़ते बच्चे तेन तक यही चीज मैं आपजर किया है 12 तक नहीं होता क्योंकि 12 में कि expert लोग थोड़ा competitively school से कम होते हैं और जो expert है उसका practice अगर जो टीचर ने प्रॉपर करवा है तो उसका बच्चों को टीचर अच्छा लगता है ऐसा नहीं कि मैस के होना चाहिए कभी कभी physics कुछ बच्चों को अच्छा लगता है कुछ बच्चों को chemistry अच्छा लगता है कु तो टीचर बच्चों की साइकलोजी की साब से अगर काम करता है तो कोई भी सब्जेट का हो वह सब्जेट का सब्जेट बच्चों को interesting लग लग जाता है और यहीं चीज में उबलता हूँ engineering में guidance देने वाले proper expert लोगों की और कमी होती है क्योंकि इनका level engineering का और बढ़ जाता है इसलिए मुझे बच्चे जो feedback देते हैं जो मैंने सर्वे करता हूँ बच्चों को बहुत कम teachers मिलते हैं जिनको proper guidance मिलते से बच्चे खूश होते हैं ऐसा 20-30% teachers है जो बच्चे वो टीचर के ल एक्जाम दे रहे सब बैंकिंग का एक्जाम दे रहे हैं तो पात-दस परसेंट ही बच्चे पास होते हैं ऐसा की होता है कि उनको जो जो सिखा हुआ है वो proper collection करे में उनको तकलिव होता है या graduation में उन्होंने बहुत proper वियसे नहीं सिखा है इसलिए result इतना कम आता है या उस कुछ लोग को जॉब मिलते ने अच्छी तरह तो सोचते की चोल भी PG कर लेते हैं बाकी जगह पर आउट आप इंडिया जाने का सोचते हैं तो यह क्यो होता है कि मैक्सिमम बच्चे इंट्रेस से बाहर जाने वाले इंट्रेस से पोस्ट ग्राजिएशन करने वालों का प्र इंजिनेरिativity का बधीवाजस ही वियर्ण का पीज़ आई आख सरे इंजीनेरिंग को आए हैं मैं इस टाइप से वे से अगर सिकता है उख QD जिद्फिया तो यह विघ का पारणा सीम्पल जाता सारे एक्जांब स्कोल जा क्वेज्ट depव एसी उपलब्द अभाना 유ाक लो तर आत्ता जा COVID situation मुझे ओनलाइन और अपलाइन मागे अक्चुली 10, 15 दुसा पुरी आपलाइन कोचिंग शिरू केलोता है और गोर्में इन कायलाइन नो चार अमल ते बंद करू लगए तर अपलाइन कोचिंग मदे मैक्सिमूम ठीकानी PPTs यूस करून शिकोल जाता है मैं मैं सर्का सब्जेट क्या साइन्स विद PPTs संबदन मुलाणना अल्री आउगड़ जाता है और आता तो परद आउगड़ जाता है मैं सर्वी के लिए मुलाणन चा कि 90% मुला या सिच्वेशन नी परिशन जाले ले पन याचा और सूलूशन करने साथी मैं काय के लिए कि जैसे लाइव लेक्चर्स अस्थन्ना वीडियोज आमी असे बनो ले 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 कि बोर्ड वर शिकोतों कि मुलाला ते फील होताज नह कि पीपीटे ने शुक हो ले तैना अउगर जाता है मग आमी काय करतों बोर्ड वर शिकोतों हो और माजा जो बोर्ड तो डिजिटल बोर्ड है मैं माक्चा 12 वर्षा पास तो डिजिटल बोर्ड वापड़तों है मंजे एक खाता है पॉयंट ज़र मला फोकस कराई से तर मी तेया चार कलर वेगवड़े वापर उन मुला ना थे हाइलाइट को रखतों मंजे मुलगा चा माजे वीडियो आई तो त्याला असा रिलाइज होत नहीं कि असा कभी पना वाटने कि बार मला काई समजात नहीं है काई प्रॉपर दिशत नहीं है असा कह नहीं मी सरव कोचिंग करायला चांगला वाट्टाम अच्छा अनि दूसरी गोष्टा ओनलाइन कोचिंग चा फायदा माला काय वाट्टो है माजा दूसरी मानतों मी आधी अपलाइन अस्तान ना लाम चीमलो यू शकतनो होते जहां मुलान ना 100 किलुमेटर है क्या 100 पेक्षा जासत 15 किलु कर पायाले अन्लाइन कोचिंगा मुलान नाशिक मरान सुद्धा मुलान यूसरी जोईन कले लेन।ONA नगर वरून कर संथरी मुंभाई मंा एक प्रकारी बेनिफिट है जर अप्लाइन आलासऊहन था तो तयांने पून अप्लाइन क्लासेस पन सुरू जाले तरी मी ओनलाइन बैचेस कंटिनुट होना रहे कारब मही अशी सिस्टीम डेवलोप के लिए ओप्लाइन बैच मदे ही ओनलाइन कोचिंग पन चाले लासता त्यामों एक प्रकार मला सवी लाग ले लिये नंतर ओनलाइन मदे मुला बैचेस जवा जवा मी प्रतिक विकला बैच स्टार्ट करतास्तों तयामों लामचे मुला लेट जॉइन करना मुलानना तो प्रश्ण प्रोब्लेम एत अज नहीं कि सर माझे हे सूटलेले या गोश्टी करता ही तर ओनलाइन कोचिंग मदे माझे ज कारण एक गोश्ट्य जया सम्ज़ई जवा तर आपवं ज़ त्याचा खुशी ने शिकोला वीट एनरजी ऑडियो मलाभ एक्षिन करून ज़िकोला बहु ज़िए ज़रोत पड़तात्त अपना जोश्ट जराईला तर मुलानना सुझा प्रश्टी ज़िए गोश्टी सोपा एक्चुली माजी 12 वर्षय पासुन मी एक और अडियो लैब डेवलोप के लिए होती। माजी बरपूर लोकाना वाटना की एप्लिकेशन आता है बरपूर बाजारत इता है। मानने कर तो मी पन मी या गोश्टी अल्री 12 वर्षय पासुन शुरू के लिए है। मी तैसा सरी धा 15 वर्षय लैब डेवलोप के लिए होती। जाजा मुलानना एक्जाम चा अगोदर रिविजन ची गरज रागाची। काई मुलानना काई कार्नास्तव लेक्चर्स करू शकतन होते। मुला सुद्धा या चाने लैब मेदे यून 24-30 सेवाद दे लिलिया। मुलानना मजे जागा नाइ बुकिंग पैक रहे जाए। कारण एक्जाम चाओ गदर या गोश्टी मुलानना कुप गरज पड़तोते। कारण या अप्लिकेशन मेदे जो विडियो बनो लेले मी। आज प्रणता जो माजा अनुभवे अठरा वर्षा चाहां मी हजारों इंजिरिंग से मुलानना शिको लेलाए। तर जोड़े फ़र्म इस कारण मुलानना लक्षा तर या जा ट्रिक्स डेवलप के लिए लेलाए। मेथर्स मुलानना कारण मुलानना कारण लक्षा तर या डेवलप्मेंट के लिए रिसर्च के लिए लेलाए। कंसेप्प वियोस्तित शांगिते लेए मुलाने तिया फॉर्मेट सरव चाजरे वीडियो फॉर्म में दे आनों देले ले बुदू आनि है वीडियो अगतान मुलाना काई गोष्टी वाद्टा की माला डबलल बेस बहगाई चे ते मुला ते जह जह वीडियो यह यह प्रिविजन करूं शकता है। तर यह फॉर्मला शीट ते मुला तीथा सुद्धा नोट करूं ते रिविजन करूं शकता है। त्याचान अंतर मला एक गोष्ट खूब आठ्वनेतो है। कि मुलान ना एकजाम चादो गरदर सरु गरज रहते। तर जवा मी लेक्चर्स एक हाथा सपोज M1, M2, M3 मी जवा त्याना शंबर चा वर्थी लेक्चर विंग शुको लेला है। तर एकजाम चा आठ डियों साधी है शक्क्र नी शंबर लेक्चर रिवाइस करना। तर तया मुलाना मी जवा करें तो कोर्स धापन्दरा विशतास अचा बंधन दिले ले एप्लिकेश मदे। मंची मुलानी धापन्दरा विशतास ते आईकला तरही माजा सरो कंसेप् ट्रिक्स मुलाना लगज आठ होताथ। स 2 प्रटेसा सब्सक्राइब था प्रwe21 से की अलाइन वह है, कंकि मैसे लिए लाय दो ओक मततबूती। तो मुला सांकतात कि सर अजुन गया अजुन एस्टा सम गया मज़ी त्यां चागडे भरफू टाइम है अनि मी जा वे ने सिखोतो है जा प्रोसेस नी सिखोतो है त्या प्रोसेस में मुलाना एक्स्टा सम करा ची इच्छा होते हैं अनि एकादे मुलाला जर काई गोश्टी आले नहीं तर तो मी त्या सर्म पार्ट वीडियो स्फाम मधी पन देले लें सर एक्चुली याई एपस नंदर बाद याना बरीस महीती जानून खेचे अजुन बरेस प्रश्ण आहे जे मला तुम्हारा विचार हैसेद अपन बहुत है का हैलो शोविस्तास मदे श्री मनोट साउधरी गणी तद्निया अपलेला मार्ग दर्शन करता है तैना खुब प्रश्ण वीचार हैसेद पन वेल जाली है एका चोव टेश ब्रेक ची अपलेला मार्ग दर्शन करता होते गणी तद्निया मनोट साउधरी सर आणारे सर अपन मगाशी एक इंजिनरिंग मैस अप बदल बोलतो तो या मैस अप साज उप्योग आहे हाँ डिप्लोमाचे मूलाना कशा पद्धती न होतो डिप्लोमाचे जे मूला है यानना ग्याप मैस साथी तया मूला थे अलेडी घाबलेलास तर मी काय करतो या मूलान ना बेसिक पासन अधी लेक्षास मदे सरो गोष्टी कोवर के लेला है अप मदे पना ही तया बेसिक फॉम्लीज जेवडे फॉम्लीज लागनार त्योड़ेश आए यह मूला खुब मेहनात या मूलान लगेक्षा कॉंप्लीकेश कोप चांगलेलास तो अनि मी ऑ्टरोम जब्सकॉलेज साथी सुद्ध यह। लागनार त्याएक सेक एर च्रॉम्लीज ओं मूलान बेदे अप्लीकेश्टी जी टेवलेश्टी जी माज्या कले एप्लीकेश्टी एप्लीकेशन साथी एलोवार इ सब्सक्राइब करते हैं कि अप्लिकेशन में बेनिफिट का है कि कोणा डिपेंडनसी नहीं जाना जसा वेल्ड में तो ते लोका लोकार करता था पड़ या वेगरा कॉलेजरे सब्भाइस करमा है तो या सग्राइब सब्सक्राइब कि वा या मदे समा विश्टा है का या बदल का इसा है हो एक्चुली इंजिरिंग मैस है अप्लाइब मैस है और यह सरुवा युनिवर्शिटी चा सिल्याबस 90 परसें सेमस्तों थोड़ा सा सिल्याबस कमी जास्तों पन जया रिक्वार्मेंट रसे में सोथा वी एप डेवलोप के लिए ले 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 मला मैतें काई रिक्वार्मेंट हैली इमीजेटली त्या गोश्टी व्याग्डा करने तो हम त्यास्तों आद को अजुन एक जाता एक प्रश्णवी चार रहा है तो मझे इंजिनेरिंग मैस समहत्व काया है इंजिरिंग मैस मदे आता सरवात मतवाजी गोश्टमाला थे मनाएचे कि इंजिरिंग मैस चा जे प्रपर जर्केला मुलाने कष्टानी जर्केला तो याचे ने लॉजिक डेवलोप होता पन आता चा सिच्चोशन मुए मुलान चे विचारज अशे खराब जाले कि मला यवड़ाज वाचाईचे काय लुको गाइल देनार पर अशे गाइड़नस अशे देता कि यवड़ाज ने तो या मुए मुला चे लॉजिक कदी डेवलोप होत नहीं मुलाला महनत्य ची यह जवड़ेपन गुरोइंग फिल्ड है सर्वा मदे मैस हे बेस है आज काल प्रतिक गोष्ट आटोमेशन जाले लिए अटोमेटिक जाले लिए टेकनोलोजी डेवलोप होता है यांचा प्रोग्राम मदे सर्वात में हार्ट जर असल तो मैस है तर मनून मैस मदे सर्वात अधि लॉजिक डेवलोट आता गूगल मैप आपरता सर्व जन एग्जैक्टली गूगल मैप जए यह ग्राफ्थरी चे अपलिकेशन है अपन कमीत कमी ग्राफ्थरी चे अपने तो तैसे में आपन एक जागे और पासुन दूसरा जागे जानाए सट आपला भरपु मार ग गणित अधनिया मनोज सवधरी सर आपला सोबत होते तैनि आपला खुप चान मारग दर्शन केले उध्या सुधा नवीन विश्यासा आपन पुन्ना बेटना राओत तो परेंता धन्यवाद